ओके बच्छों वेलकम टू पेपर हैकर यूटूब चैनल बायराज सर पिछले वीडियो में हमने प्रस्ट नमबर टू तक आप लोग को कराया था बीए पार्ट वन सेकेंड सेमेश्टर का सिक्षा आज हम लोग थर्ड नमबर कोश्चन करेंगे ठीक है बीए पार्ट वन सेक नहीं होंगे ठीक है अब देखिए यहां थर्ट कोश्चन क्या कर रहा है सुक्षए ठीक है यहां बीये पार्ट वन सिमेश्टर कैंड का शीक्छा रिक्षा ठीक है प्रस्ट नमबर थर्ड क्या बच्छों देखिए आःट लोग टी उए वैदिक काल में गुर्कुल पदती प्रश नमबर वन प्रश नमबर टू और प्रश नमबर थीरी तीनों में गुर्कुल का वर्णन किया गया है ठीक है तीनों में जो है गुर्कुल का वर्णन किया गया है और सिक्छा पदती से संब्धित है तो वाजस्तुक सी बात है कि वहले वड में भी वह आ गया तो गुरु कुल कह ल चांग है पुर मीं तिप अंम करना है उसको थे उत्तर देखते हैं क्या करा है क्या था क्या पद्दती थी उत्तर वैदिक कालिन सिक्छा की एक प्रमुख बिशेस्ता गुरु कुल प्रणाली थी, कौन सी प्रणाली थी बच्चों, गुरु कुल प्रणाली थी, समझ में आ रहा होगा आप लोगो, चात्र अपने गुरु के कुल अथ्वा किसी आश्रम में रहते जात्र अपने गुरु के कुल अथ्वा किसी आस्रम में रहते थे ठीक है वही रहकर वे ज्ञान का अर्जन करते थे वही रहकर वे क्या करते थे ज्ञान का अर्जन करते थे ज्ञान लेते थे ठीक है ज्ञान को एचीव करते थे प्राप्त करते थे ज्ञान की प्राप्ति करत ठीक है गुर्कुल यो है गुर्कुल सधानता नैसरगीक सौंदरी से सुरक्षित जनपद को लाहल से दूर प्रकिर्टी में स्थित होते थे गुर्कुल यो है जनपद को लाहल से दूर जैसे गाउं में जब हम लोग रहते हैं तो गाउं में बहुत हो हला इधर उधर बहुत सारे रहते हैं तो गाउं से थोड़ी सी दूर पर जो है गुर्कुल का निवास रहता था गुर्कुल वहाँ चलाया जाता था और नैसरगीक रहता था और प्रकृति की गोद में बसा हुआ था नैचूरेली चीज बहुत पेंड पौधा चिडिया थोड़ी सी सांती गुर्कुल में पढ़ाई होने सांती तो चाहिए न तो इसलिए वहाँ पे शांती भी हुआ करती थी तो नैसरगीक सौंदरिस से दूर और गाउं जनपद को लाहल को लाहल मतलब वहाँ पे बहुत सारे भीन भाड़ पेंपा इसलिए आवाज उठना इसलिए शांती मे पढ़ाई तो शांती में होती है ना गुर्कुल वहीं पर इस्तिर रहता था ठीक है परंतु परंतु क्या करें बच्चों देखिए वे किसी गाउं या नगर के समीप अवस्य होते थे हमने अभी बताया आपको कि गाउं से थोड़ी सी दूर पर नियरिष्ट गाउं के नस बहुत सारे चीज़ें पढ़ने लिखने की पठन पाठन की चीज़ें बहुत सारी आवशक्ताइं पूर्ति करनी होती हैं आप लोग तो जानते ही हैं कि क्या क्या आवशक्ताइं होती है एक पढ़ने वाले विद्यार्थी को तो वह सब आवशक्ताइं पूरी करनी होती थ तो गाउं के समीप हुआ करता था और गाउं के समीप हुआ करता था तो जो है वहां से जो है चात्रों की उपयोगिता की जितनी समाने हैं वो पूर्ति की जाती थी तो इनकी निवास करने वाला चात्रों की अल्प आवश्यक्ताओं की पूर्ति हो सकती थी ठीक है समझ में आ कर रहकर उसके सदस्य की रूप में जो है ख्यान अरजन करते थे उस से वास्तुमिक जीवन की शिख्चा प्रप्त करते थे घुरू के उच्छी वीच विचार उस समय को तब शीचार के गुरू हुआ करते ठीक है उच्छी विचार वह दर्शो का हर प्रकार से अनुकर्ण कर अपने स्रेष्ट जीवन का निर्माण करते थे वे गुरु के अपने जितने भी पढ़ाय हुए चीज हैं जितने भी बताय हुए चीज हैं उनका अनुकर्ण करते थे और जो है स्रेष्ट जीवन जीने का निर्माण करते थे गुरु ग बैदिक कालिन भारत सिक्षा की परिवारिक प्रणाली में विस्वास करता था वैदिक कालिन एसन मुखर जी ने लिखा है क्या लिखा है बच्चों कि बैदिक कालिन जो भारत की सिक्षा थी वो जो है परिवारिक प्रणाली में विस्वास करती थी और न कि सिक्षा अगर विश्वास करती थी न, कि शिक्षा शंस्थां में सीच्छा संस्थां में विचार नहीं करती थी परिवारिक प्रणाली में विचार करती थी, उमीद करते हैं ये answer आप लोगो समझ में आ गया होगा परशन का answer जो भी है next video में आप लोगो four number question कराएंगे हम तब तक के लिए bye और video अच्छा लगे, like, share और subscribe कर देजिएगा बच्चों, thanks for watching thanks for really